दोस्तों बात करें तो आप में से काफी सारे लोगों का एक सवाल रहता है कि आखिर snapdragon का processor हम आखिर पीसी में यूज क्यों नहीं कर सकते और ऐसा क्यों नहीं हो सकता। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक दो वीडियोस में अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है कि एग्जैक्टली स्टेट की और क्यों नहीं हो सकता। लेकिन देखा जाए तो पिछले कुछ दिनों से कहानी है ना पूरी बदल गई है और लग रहा है कि आने वाले समय में जो आप कंप्यूटर यूज करते हो ना उसमें Intel AMD के processor की जगह आपको snapdragon का processor देखने को मिल जाए। जी हाँ, और तो और खास बात तो ये भी है कि इसके अंदर आपको ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाए Intel AMD के कंपैरिजन में। मैं ये बात मैं सच बता रहा हूँ क्योंकि पिछले कुछ दिनों में कहानी बहुत ज्यादा चेंज हुई है। तो चलिए आज इस वीडियो में इसी के बारे में अच्छे से बात करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं सारी चीजों को और जानते हैं कुछ इंटरेस्टिंग बात है। तो वेल वीडियो अगर आप लोग को पसंद आ रहा हो तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो और अपने दोस्तों के को बताओ यार क्या क्या चीजें हो रही है दुनिया के अंदर। लेकिन यहाँ सबसे पहले हम बात करने वाले आखिर ये जो कंप्यूटर्स होते हैं ये काम करते हैं जनरली आपके Intel और AMD based chips पे, ये बात आप सब लोगों को मालूम है। और मोबाइल फोन होते हैं वो आपके snapdragon वाले processor पे काम करते हैं जिसका आर्किटेक्चर ARM नाम की कंपनी बनाती है और उससे लाइसेंस ले लेके एप्पल अपना खुद का सिलिकॉन बनाती है, मीडियाटेक अपने खुद के बनाती है, samsung अपना exynos बनाती है और ऐसे Qualcomm का snapdragon अपने snapdragon 865, 765G ऐसे कमाल कमाल के प्रोसेसर्स बनाते हैं। लेकिन बात आती है आखिर मोबाइल फोन की जिनमें तो ये चीज़ हिट हो जाती है, लेकिन कंप्यूटर्स का क्या? तो वेल कंप्यूटर्स में पिछले काफी लंबे समय से Intel AMD चल रहे हैं। AMD ने काफी अच्छे processor बिल्ड करे, लेकिन देखा जाए तो जो इनोवेशन जिस तेजी से होना चाहिए था ना कंप्यूटर वाले processor में, उससे कहीं गुना तेजी से आपको देखने को मिल रहा है मोबाइल फोन के प्रोसेसर्स में। जी हाँ, यानी अगर हम एक रेगुलर स्मार्टफोन SoC की बात करें, आजकल वो सेवन एन एम की टेक्नोलॉजी पे बन रहे हैं। Intel देखा तो अभी इसमें थोड़ा सा पीछे है। यहाँ तक की बात की जाए तो एप्पल सिलिकॉन जो कि एप्पल की ए फोर्टीन चिप है वो ऑलरेडी फाइव एन एम की टेक्नोलॉजी पे अवेलेबल है। इसी के साथ ही बात की जाए तो अपकमिंग snapdragon 875 है ना वो खुद फाइव एन एम की प्रोसेस पे बनाया जाएगा। तो देखा जाए तो फाइव एन एम पे लोग आ रहे हैं और जबकि मेजॉरिटी कंप्यूटर्स इवन AMD के जो मेजॉरिटी प्रोसेसर्स हैं वो सेवन एन एम की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। और देखा जाए तो जो इनोवेशन वगैरह जो चीजें हो रही है ना मोबाइल फोन processor में, ये बहुत ज्यादा तेजी से हो रही है। और देखा जाए तो ये चीज है ना इसी रेट से चलते रहे तो जो नॉर्मल कंप्यूटर्स वाले processor होता है ना इन्हें भी पीछे छोड़ देंगे। और फिर देख के लगता है कि अगर इतने ज्यादा पावरफुल हो रहे हैं तो हम अपने जो रेगुलर कंप्यूटर्स होते हैं उसमें इनका यूज क्यों नहीं कर सकते। तो देखा है तो ये चीज है ना देखने सुनने में अच्छी थी, लेकिन पास्ट में ये चीज करने की भी कोशिश करी गई लेकिन ये पॉसिबल नहीं हो पाई। लेकिन जो फ्यूचर है ना वो उसी के ऊपर जा रहा है। इसके दो सबसे बड़े रीजन है। अब पहला है एप्पल का, यानी कि एप्पल ने इस साल क्या किया कि वो Intel चिप से ट्रांसफॉर्म करने वाली एप्पल के सिलिकॉन यानी कि एप्पल अपने खुद के processor बनाएगी जो उनके जो मैक कंप्यूटर्स होते हैं जैसे मैकबुक, मैक प्रो, आई मैक, इन सब के अंदर आपको देखने को मिलेगा। और एप्पल ने कंफर्म कर दिया है कि दो तीन साल का एक ट्रांजिशन पीरियड लगेगा जहां पे वो Intel से कंप्लीटली स्विच कर जाएंगे अपने खुद के processor के ऊपर।
अब इसके पीछे का रीजन क्या है? क्योंकि Intel तो ऑलरेडी इतने अच्छे बना रहा था, लेकिन वो उस स्टैंडर्ड के नहीं बना रहा था जिसमें एप्पल चाहती है। यानी कि एप्पल को मालूम है कि अगर वो अपना खुद का ARM वाला processor बनाएंगे तो उसके अंदर ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, ज़्यादा अच्छी बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी, पावर ड्रॉ कम होगा, हीटिंग कम होगी, एक्टिव कूलिंग लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये लोग वो अच्छे से जानते हैं और इसीलिए वो इंप्लीमेंट कर रहे हैं। यहाँ तक कि अपकमिंग मैक प्रो के बारे में बताया जा रहा है और कहा जा रहा है कि 2-3 साल में एप्पल के जितने भी कंप्यूटर्स होंगे, सर्वर्स वगैरह सारी चीज़ें, सबके अंदर आपको एप्पल की सिलिकॉन चिप ही देखने को मिलेगी। तो देखा जाए तो यहाँ पे चीज़ हिट हो रही है, क्योंकि देखा जाए तो Intel और AMD जिस चीज़ में लैक कर रहे हैं ना, वहाँ पे जो प्रोसेसर्स होते हैं आपके snapdragon वाले, वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से राइज अप कर रहे हैं। क्योंकि देखा जाए तो वो जगह कम लेते, एक SoC होती है बहुत ही छोटी होती है, हीटिंग कम निकलती है, बैटरी कम लेते हैं, जगह कम लेते हैं, उसी के अंदर आपको GPU देखने को मिल जाता है, कमाल की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। और देखा जाए तो इंडस्ट्री ऐसे धीरे धीरे शिफ्ट होती हुई जा रही है इसी के ऊपर। अब बात करते हैं Windows के अंदर। अब नॉर्मली अगर हम बात करें, एप्पल तो अपना काम कर ही रही है, लेकिन जब एप्पल अगर अपना काम करे तो Microsoft कैसे पीछे रहे। और Windows का देखा तो Windows 10 का एक ARM version है ना, आपको बहुत लंबे समय से देखने को मिलता हुआ आ रहा है। इसके बारे में एक बात बता देता हूँ, काफ़ी लंबे समय पहले अराउंड 2018 की बात कर ले, snapdragon ने एक processor रिलीज किया था snapdragon 8Cx, और उसके कंपेटेबल Windows वालों ने यानी Microsoft ने Windows 10 on ARM को डिजाइन किया था, यानी कि उस processor पे चलने वाला एक Windows OS। इसके कुछ प्रोडक्ट्स भी मार्केट में देखने को मिले थे, लेकिन उस समय इतना बड़ा हिट नहीं हो पाया था। इसके पीछे के रीजन मैंने पास में वीडियोस में बताए थे, वो ये था कि जो ऐप्स होती है ना वो यहाँ अवेलेबल नहीं होती। जनरली देखा जाए तो उस समय जो होता था वो 32 bit वाली जो ऐप्स थी उन्हें अच्छे तरीके से emulation नहीं कर पाता था और परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं मिलती थी। और सबसे ज़रूरी बात यह थी कि ऑप्टिमाइजेशन नहीं था और जो ऐप्स होती है ना, जो थर्ड पार्टी ऐप्स, वो उसका सपोर्ट नहीं था। यानी कि यहाँ पे मैं आपसे बात पूछने वाला हूँ, अगर मान लो आपको एक कंप्यूटर मिला, लेकिन अगर उस पर आप अपनी जो रेगुलर सॉफ्टवेयर वगैरह होते हैं वो नहीं चला पा रहे, जो गेम खेलना चाहते हैं वो नहीं खेल पा रहे, और अलग से जो ऐप्स जो आपको देखने को मिल रही है बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है, तो लोग होते हैं ना ऐसे प्रोडक्ट को लेते नहीं है। और यही एक रीज़न था कि जो Windows मोबाइल था ना उसका फेलियर बना था, क्योंकि वहाँ पे ऐप्स देखने को नहीं मिलती थी। लेकिन ये जो ऐप्स वाली जो प्रॉब्लम है ना, ये अब Microsoft ने सॉल्व कर दी है। 30 सितंबर को उनकी एक प्रेस रिलीज होती है, उनके ऑफिशियल ब्लॉग पोस्ट से पता चलता है कि अब क्या होता है कि 32 bit का जो emulation होता था वो तो वो कर सकते थे, यानी कोई प्रोग्राम जो पुराना है वो 32 bit के लिए बना है तो वो उसमें चल सकता है। लेकिन जो 64 bit के कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम है, जैसे अगर हम बात करें वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर की, मॉडर्न गेम्स की, तो वो भी emulation का यूज करके काम कर सकते हो। 64 bit की जितनी भी एप्लीकेशन है वो चल सकती है। तो कहने का मतलब ये कि Windows 10 on ARM अब आज के समय में एक ऐसी पोजीशन पे पहुंच गया जहां पे आप उस पर कोई भी रेगुलर Windows का जो सॉफ्टवेयर है वो रन कर सकते हैं। यहां तक कि Microsoft यहां पे खुद काम कर रहा है कि खुद ऐसी एप्लीकेशंस वगैरह डेवलप करे जो कि नेटिवली सपोर्ट करे और उसमें और अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिले।
जैसे बात की जाए तो नया जो एज ब्राउजर होता है वो डेवलप किया जा रहा है, Microsoft का विजुअल स्टूडियो होता है जहाँ पे कोड लिखा जाता है तो उसको भी डेवलप किया जा रहा है उसके लिए, और भी काफ़ी सारी एप्लीकेशंस और काफ़ी सारे थर्ड पार्टी डेवलपर्स के साथ काम किया जा रहा है ताकि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा एप्लीकेशन लाई जा सके। क्योंकि देखा जाए तो एप्पल भी इस डायरेक्शन में काम कर रहा है, एप्पल काम कर रहा है तो Microsoft भी करेगा। और पिछले कुछ काफ़ी लंबे समय से Microsoft को मालूम है कि ये चीज़ अभी के समय में सक्सेसफुल नहीं हो पा रही, लेकिन उसे वो छोड़ नहीं रहा है। और देखा जाए तो इसी में वो ताकत बनाना चाहता है और नया टाइप का एक ऑपरेटिंग सिस्टम क्रिएट करना चाहता है जिससे वो मार्केट में देखा जाए तो दोबारा से नई टाइप की मोनोपोली क्रिएट कर सके। वेल, कुछ बातें तो ये हो जाती। इसके साथ ही एक और इंटरेस्टिंग बात ये कि इसमें जो प्रोसेसर जो लगेंगे ना वो Qualcomm ने ऑलरेडी डेवलप कर चुके हैं। जैसे बात करें Qualcomm के snapdragon 8cx generation 2 की, ये भी काफी अच्छा चिपसेट है, snapdragon 865 प्लस के भी ऊपर बनाया गया है। इसके अंदर आपको 5G का इंटीग्रेशन भी देखने को मिलता है। तो यानी कि आप समझ सकते हैं चालीस पचास हजार का लैपटॉप लो, Qualcomm का snapdragon 8cx से कमाल की परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, प्लस बिल्ट इन 5G भी देखने को मिलेगा। कुछ सस्ते लैपटॉप के लिए बीस तीस हजार के प्राइस पॉइंट के लिए snapdragon 7cx को भी डिजाइन किया गया। जी हाँ, और मैं आप लोगों से बता देता हूँ बीस तीस हजार चालीस पचास हजार तक के जो मेजोरिटी जो लैपटॉप्स आते हैं ना उनसे आपको इसमें अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, क्योंकि देखा तो यहाँ पे हार्डवेयर को काफी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया जाएगा सॉफ्टवेयर के हिसाब से, और उसके अंदर देखा तो परफॉर्मेंस भी आपको काफी बेटर देखने को मिलेगी। मतलब मैं अभी के समय में आपसे ये बता सकता हूँ कि अभी के समय में जो स्थिति चल रही है वो ये है कि ऑब्वियसली Intel AMD में आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, लेकिन जिस तेजी से डेवलपमेंट snapdragon वाले processor या ARM वाले प्रोसेसर्स में हो रहा है ना, ये होते होते देखा जाए तो बहुत ही जल्दी जो लोग हैं ना ये Intel AMD को सरपास कर सकते हैं। इवन exynos भी काम कर रही है, जो samsung की exynos है। अब कहा जा रहा है कि पिछले काफी लंबे समय से samsung अपने exynos को बहुत ज्यादा पावरफुल बनाने में लगी और आने वाले समय में AMD के जीपीयू का भी इंटीग्रेशन कर सकते हैं, जिससे exynos की जो परफॉर्मेंस होगी ना वो snapdragon वाले प्रोसेसर से भी ज्यादा निकल जाए आने वाले समय। तो देखेंगे आने वाले समय में क्या रहता है, लेकिन फिलहाल के लिए कुछ ऐसी कहानी हमें सुनने को मिल रही है जो कि बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बात बताती है। और ऑल एंड ऑल मेरे को लगता है कि आने वाले समय में डेफिनेटली यही फ्यूचर होगा, क्योंकि अभी के समय में देखा जाए तो अगर बजट में बात की जाए या फिफ्टी थाउजेंड से कम प्राइस में बात की जाए, लैपटॉप्स इंडिया में आते हैं, कुछ अच्छे लैपटॉप्स भी होते हैं, पर उतनी अच्छी वैल्यू फॉर मनी, उतनी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलती। अगर इस टाइप की चीज़ आती है तो आपको दो सबसे बड़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी, यानी अगर snapdragon का processor आता है, Windows 10 on ARM आता है, उसमें पुरानी एप्लीकेशंस भी चलती है, तो सबसे पहली चीज़ तो आपको कमाल की बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी। एक्टिव कूलिंग हो सकता है, काफ़ी सारे एंट्री लेवल लैपटॉप्स में लगाने की जरूरत नहीं पड़े, यहाँ तक कि आप उसमें अलग अलग चीज़ों पर पैसा बचा सकते हो और काफ़ी कम प्राइस के अंदर एक अच्छी अफोर्डेबल और हाई एंड मशीन प्रोवाइड कर सकते हो। ये किसका फायदा है, यानी कि जिसमें परफॉर्मेंस भी अच्छी मिले, बैटरी लाइफ भी अच्छी मिले, हीटिंग भी कम हो और उसे बनाना भी सस्ता पड़े, क्योंकि बहुत ज़्यादा चार्ज करती है दोनों कंपनीज। अगर ये processor होता है ना अपनी किसी भी कंपनी को बेचती है, Intel के processor बहुत ज़्यादा महंगे रहते हैं, इवन एनवीडिया के जीपीयू महंगे रहते हैं, AMD के जीपीयू AMD के processor थोड़े सस्ते रहते हैं, इसलिए वो आपको देखने को मिल जाते हैं, इसलिए उसमें प्राइस टू परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी रहती है। लेकिन अब बात की जा रही है कि इनसे भी कम प्राइस के अंदर इनसे भी अच्छी परफॉर्मेंस निकाली जा सके, तो फिर देखने वाली बात हो कि आने वाले एक दो साल के अंदर डेफिनेटली इंडिया में भी आपको देखने को मिलेंगे, ग्लोबली भी देखने को मिलेंगे। और मेरे को लग रहा है कि जिस तरीके से काम चल रहा है ना, बहुत ही जल्दी जो Windows 10 ARM है ना, ये एक मेन स्ट्रीम हो सकता है, क्योंकि एप्पल भी पीछे लगी हुई है और एप्पल का जब कंप्लीट ट्रांजिशन हो जाएगा ना, ठीक एक दो साल के अंदर ना Windows भी आपको इसी टाइप से देखने को मिलेगा। फिर देखने वाली बात हो कि आखिर Intel और AMD क्या करते, क्योंकि Intel ऑलरेडी काफ़ी लंबे समय से नंबर वन था, फिर AMD ने आके उसे ललकार दिया, AMD ने उसकी हालत खराब कर दी। अब पीछे Qualcomm snapdragon आ रहा है, exynos आ रहा है, ARM की चिप्स आ रही है, एप्पल का सिलिकॉन आ रहा है। तो देखा जाए तो पीसी इंडस्ट्री में जहां पे आपको एक बड़ा रिवोल्यूशन देखने को नहीं मिला था ना, वो अब आपको देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों ये कुछ बातें हो जाती है इसके बारे में। वैसे आप लोगों का ख्याल है snapdragon कंप्यूटर में आता है तो उसकी एग्जैक्टली परफॉर्मेंस क्या होगी और क्या लगता है, क्या ये कभी Intel AMD को बीट कर सकता है आपका Qualcomm का snapdragon? ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। और अगर वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक करो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, दोस्तों शेयर करो। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ ना इस वीडियो के अंदर। Good bye.